Hello friends, welcome to Student Pedia. आपका स्वागत है दोस्तों मेरे चैनल में। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं IGNOU B.Ed entrance examination structure की, पैटर्न की, सिलेबस की। जानेंगे कौन कौन से टॉपिक आपको कवर करनी है, एक ओवरव्यू आपको मिलने वाला है, सारी इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएंगे जो कि रिलेटेड आपके पेपर से। सबसे पहले आप देख ले तो एंट्रेंस एग्जामिनेशन पेपर जो आपका रहेगा वो दो पार्ट में डिवाइडेड होगा, Part A और पार्ट बी। Part A जो है मेनली कंसर्न होगा, यहाँ पर चार टॉपिक उसमें आपको देखने को मिल जाएंगे, बताऊंगा। पार्ट बी यहाँ पर आपके डोमेन से पूछा जाएगा, जैसे साइंस स्ट्रीम वालों से साइंस, आर्ट्स स्ट्रीम वालों से सोशल साइंस के सब्जेक्ट, यहाँ पर लैंग्वेज के सब्जेक्ट होंगे, ये जो है आपको देखने को मिलेंगे। अभी उस पर भी आपको अच्छे से बता दूंगा कौन कौन से टॉपिक्स यहाँ पर देखने को मिलती है। पर यहाँ पर जो है बात करें अब यहाँ पर क्वेश्चन पेपर कैसा रहेगा, तो हंड्रेड मार्क्स के क्वेश्चन होंगे, एमसीक्यू क्वेश्चन पेपर रहने वाला है। चार ऑप्शन देखने को मिलेंगे, एक करेक्ट आपको करना है। नेगेटिव मार्किंग रहेगी या नहीं अभी तक जो है नहीं बताया फाइनल, पर आप लेकर चलिए कि यहाँ पर अगर आप गलती करते हैं तो पॉइंट ट्वेंटी फाइव मार्क्स आपको यहाँ पर जो है देखना पड़ेगा, लूज करना होगा, नेगेटिव आपकी जा सकती है, ये आप याद रखेंगे। पॉइंट ट्वेंटी फाइव जो है आपकी नेगेटिव मार्किंग हो सकती है यहाँ पर। अभी जो है फाइनल नहीं हुआ, पर जो है आपको यहाँ पर अगर नहीं आए तो ऐसे केस में जो है अगर नेगेटिव मार्किंग होती है तो यहाँ पर उसे अटेम्प्ट नहीं करना है। अगर आपको फिफ्टी फिफ्टी लगे तो बिल्कुल ऐसे केस में आप अटेम्प्ट कर लीजिएगा। बात करें ड्यूरेशन कितना दिया जाएगा, तो आपके दो घंटे के एग्जामिनेशन यहाँ पर कंडक्ट होंगे, हंड्रेड क्वेश्चन पूछे जाएंगे जो कि इनफ है। यहाँ पर इजली अगर आप देखें तो बना लेते हैं, टू आवर्स बहुत इनफ होता है। यहाँ पर IGNOU B.Ed entrance examination paper structure की बात करें, सिलेबस की बात करें तो देखिए Part A जो इसकी मैंने बात करी थी चार सेक्शन में डिवाइडेड होगा। पहला जनरल इंग्लिश कॉम्प्रिहेंशन आपको देखने को मिलेगा। कौन कौन से टॉपिक होते हैं, वर्ब, प्रीपोजिशन, यहाँ पर टेंस क्वेश्चन पूछे जाएंगे, सिनोनिम्स एंटोनिम्स होते हैं, वर्ब होते हैं, ये जो है क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं। दस क्वेश्चन है यहाँ पर। अगर इंग्लिश की बेसिक अंडरस्टैंडिंग है तो बिल्कुल यहाँ पर पाँच छः आप जो है बना लेंगे। बात करें सेक्शन टू की, Logical & Analytical Reasoning आपको देखने को मिलेंगे। रीजनिंग की बीस यहाँ पर मार्क्स है, काफ़ी अच्छे से करना होगा। रीजनिंग बता दूँ काफ़ी स्कोरिंग है, अगर आप अच्छे से करते हैं तो स्कोर आपका बहुत अच्छा होने वाला है, याद रखेंगे आप। यहाँ पर रीजनिंग की प्रैक्टिस आप कर सकते हैं, काफ़ी सारे बुक्स है यहाँ पर आप देखिए, मैं आर्यहंत की सजेस्ट करूंगा, वो काफ़ी अच्छी बुक है, उसकी आप यूज कर सकते हैं। सेक्शन थर्ड अगर देखें तो बोला गया है एजुकेशनल जनरल अवेयरनेस से आपसे जो है पूछा जाएगा। अब जो है इसके लिए आपको करंट से बनना होगा। करंट में जो है काफ़ी सारे यहाँ पर जनरल अवेयरनेस के आते रहते हैं जो कि एजुकेशनल रिलेटेड होते हैं, तो उससे जो है आप अपडेटेड रहिएगा। और इसमें जो है बहुत सारे टॉपिक्स पूछे जा सकते हैं, तो ज़्यादा स्कोरिंग तो नहीं कहूँगा, पर जो है अपडेटेड है करंट से तो कहीं ना कहीं आपको जो है यहाँ पर बेनिफिट मिलेगा उसका। करंट में काफ़ी एजुकेशनल करंट आते हैं, वो आप देख लीजिएगा तो हेल्पफुल होगा वो। बात करें Teaching-Learning and School, तो टीचिंग एप्टीट्यूड की बात की गई है। अब टीचिंग एप्टीट्यूड क्या है, तो देखिए टीचिंग एप्टीट्यूड जो है यहाँ पर सब लगभग सारे टीचिंग के एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं, तो वही आपको कर लेना है। नाम आपको थोड़ा अलग देखने को मिल रहा है, पर टीचिंग एप्टीट्यूड की प्रैक्टिस कीजिएगा, उसी के जो है सवाल आपसे डायरेक्टली पूछे जाते हैं। Teaching-Learning and School उसी से रिलेटेड होंगे, आपसे पूछा जाएगा, आपके अंडरस्टैंडिंग देखी जाती है।
मेंटल एबिलिटी चेक की जाती है। तो ये जो है 25 है, कहीं ना कहीं ये जो है सेट करेगा आपका कट ऑफ। तो इस पर जो है कोशिश करना है 20 करेक्ट कर ले, 20 नहीं तो 18 जो है जरूर कोशिश कीजिएगा। एजुकेशनल और जनरल अवेयरनेस जो है उसमें भी जो है करंट अगर आप अच्छे से करते हैं तो अच्छा स्कोर हो सकता है। पार्ट बी की बात करें, आपके डोमेन से मैंने बोला था क्वेश्चन होंगी, साइंस वाले से science, mathematics, social study, English, Hindi, ये जो है 20 मार्क्स का होगा सेक्शन। आप जो है जो भी चूज़ करेंगे, यहाँ पर दो लैंग्वेज में आपको देखने को मिलता है, इंग्लिश, हिंदी, और यहाँ पर आप जो है ज़्यादा ज्योग्राफी के हैं तो सोशल स्टडीज़, यहाँ पर मैथमेटिक्स, साइंस, ये जो है आपके जो भी सब्जेक्ट होंगे वो आप यहाँ पर चूज़ कर लीजिएगा, उसी को अच्छे से पढ़िए। एनसीईआरटी में जो है अगर आप पढ़ लेते हैं इलेवन ट्वेल्थ अच्छे से तो उससे क्वेश्चन कहीं ना कहीं रिलेटेड होती है, और हायर लेवल में भी आपने पढ़ा होगा तो कहीं ना कहीं बेनिफिट करेगा आपको। यहाँ पर इजली आप स्कोर कर लेंगे, यहाँ पर 10 मार्क्स जो है इजली हो जाता है, अच्छे से आप पढ़ते हैं तो 15 स्कोर हो जाएगा। तो होप आपको समझ में आ गया हो। अगर कुछ क्वेश्चन हो इसके रिगार्डिंग तो आप मुझसे पूछ सकते हैं, मैं कोशिश करूंगा अपडेट करने की। टीचिंग एप्टीट्यूड की जो है मैं वीडियोस अपलोड कर रहा हूँ, एमसीक्यू से आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। होप आपको समझ में आ गया हो। Thanks for watching, best of luck.